हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज हम देखेंगे कि कैसे एक monomial टर्म को trinomial टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए देखते हैं। इससे पहले मैंने दो video बना रखा है जिसमें monomial का multiplication monomial से और monomial का multiplication बाइनोमियल से बता रखा है। तो आप हमारे video के डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख सकते हैं। आज हम देखेंगे कि कैसे एक monomial टर्म को trinomial टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलिए देखते हैं। आप पेन और पेपर लेकर के बैठ जाइए और video को अंत तक देखिए। सबसे पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम यहाँ पे, multiply seven x square by two x plus four y plus three z. यहाँ पर हम इस monomial टर्म को इस trinomial टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे। monomial क्या होता है? जिसमें केवल एक टर्म हो, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। trinomial क्या होता है? जिसमें तीन टर्म हो। टर्म को आप उनके प्लस या माइनस साइन से सेपरेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर प्लस साइन है तो एक टर्म ये हो गया, एक टर्म ये हो गया। यहाँ पे प्लस साइन है तो एक टर्म ये हो गया, एक टर्म ये हो गया। तो टर्म को आप प्लस या माइनस साइन से आराम से उसको अलग अलग कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सॉल्यूशन। तो यहाँ पर हमें मल्टीप्लाई कराना है seven x square under bracket two x plus four y plus three z. तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना, देखो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है। तो यहाँ पर सेवन इंटू टू है तो सेवन टू जा कितना होगा, फोर्टीन। साइन प्लस का है, ध्यान देना यहाँ पे सभी के साइन प्लस के हैं तो कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं, सारा साइन प्लस ही आएगा। सो एक्स स्क्वायर इंटू एक्स तो हो जाएगा एक्स के पावर थ्री। देखो जो multiplication होता है तो उसमें जो वेरिएबल की पावर होती है वो ऐड हो जाती है। तो जैसे यहाँ पर पावर टू है और यहाँ पे पावर वन है, वन लिखा नहीं है लेकिन पावर वन है, तो वन और प्लस टू कितना हो जाएगा, थ्री। इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, एक्स क्यूब। अब फिर से हम आएंगे इसका multiplication इनके साथ कराएंगे तो सेवन इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट। अब देखो यहाँ प्लस साइन है और यहाँ प्लस साइन है तो प्लस इंटू प्लस क्या आएगा, प्लस ही आएगा। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, एक्स स्क्वायर और यहाँ पर वाई। अब यहाँ पर आते हैं इसमें, तो यहाँ पर प्लस सेवन है और प्लस थ्री है तो प्लस इंटू प्लस प्लस ही आएगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन आ जाएगा। एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर और जेड का जेड आ जाएगा। तो आपने देखा अगर तीन सभी साइन प्लस हैं तो साइन प्लस ही आने वाला है, उसमें आपको ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो इसको आप राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं।
मल्टीप्लाई, अभी मैं क्या करता हूँ, ये वाला जो साइन है ना इसको नेगेटिव ले लेता हूँ, बाकी सब पॉजिटिव रहने देता हूँ। तो minus seven x square by two x plus four y plus three z, okay. तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे, minus seven x square into two x plus four y plus three Z. अब यहाँ पर जब माइनस साइन है तो आप सीधे सीधे समझो सबके साइन माइनस हो जाएंगे क्योंकि सभी प्लस हैं। पर कैसे होगा वो देखते हैं। सबसे पहले हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस सेवन एक्स स्क्वायर और प्लस टू एक्स, तो माइनस इंटू प्लस क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। देखिए जब साइन अपोजिट होते हैं तो साइन माइनस का आता है, तो माइनस हो गया, सेवन टू जा fourteen, x square into x कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब। फिर ये वाला माइनस सेवन मल्टीप्लाई होगा प्लस फोर के साथ, तो minus into plus minus seven four जा ट्वेंटी एट, ठीक है, एक्स स्क्वायर इंटू वाई। फिर ये माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो minus into plus minus seven three जा twenty one x square Z. तो यहाँ पर ये आंसर आ जाएगा। तो आपने यहाँ से क्या नोटिस किया कि अगर ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है और ब्रैकेट के अंदर सभी साइन प्लस है तो आंसर में आने वाला जो साइन होगा वो सबका क्या होगा, माइनस होगा। कब, जब हम मल्टीप्लाई कर रहे होंगे। तो इतना आप राइट कर लीजिए। थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और एग्जाम्पल लेते हैं। अभी हमें क्या करना है, देखो हम इसका साइन माइनस कर देते हैं, बाकी सब ऐसे ही रहने देते हैं। Multiply seven x square by minus two x plus four y plus three z, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर थ्री है। चलिए देखते हैं इसके सॉल्यूशन में क्या आएगा। Solution seven x square under bracket two x plus four y plus three z. अब मैंने आपको बताया देखो कि यहाँ पर जो साइन है वो प्लस का है और यहाँ पर जो साइन है वो माइनस का है, तो साइन जब अपोजिट मल्टीप्लाई होते हैं तो उनका आंसर माइनस ही आता है। तो plus into minus minus seven two जा fourteen, x raise to the power two, x raise to the power one, x raise to the power three, power add हो जाते हैं। अब यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे प्लस है तो plus into plus plus seven four जा ट्वेंटी एट, एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर राइट करेंगे इंटू वाई, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, साइन प्लस प्लस है तो प्लस ही आएगा, सेवन थ्री जा twenty one, x square into z. तो ये हमारा ये आंसर आ जाएगा कब, जब यहाँ पर साइन माइनस होगा तो केवल यही साइन माइनस में आएगा, ठीक है। अब कोई ऐसा नंबर लेते हैं जहां पर ये पीछे के दो साइन माइनस हो, Four multiply seven x square by two x minus four y minus three z. तो चलिए देखते हैं इसका क्या सोल्यूशन आएगा। देखो मैंने क्या किया इस बार, यहाँ पर माइनस साइन और यहाँ पर माइनस साइन लिया, बाकी सारे साइन प्लस होंगे। Solution seven x square under bracket two x minus four y minus three z. तो जहाँ जहाँ माइनस साइन होगा साइन वहीं माइनस आएगा, क्योंकि यहाँ पर प्लस है, तो प्लस इंटू प्लस प्लस हो जाएगा। सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन टू जा कितना हो जाएगा फोर्टीन, और एक्स के पावर टू है, यहाँ एक्स के पावर वन है, x raise to the power three. अब plus seven minus four multiply होगा तो plus into minus minus seven four जा twenty eight x square y. यहाँ पर प्लस सेवन और माइनस थ्री तो plus into minus minus seven three जा twenty one x square z. ठीक है, तो ये इसका आंसर आएगा यहाँ पर। अब स्टार्टिंग में हम प्लस लिखते नहीं है तो इसको हम हटा देंगे, ठीक है, पहले ही हम नहीं लिखेंगे यहाँ पर प्लस। तो इतना आपको समझ में आया तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। अब कुछ थोड़ा सा अलग देखते हैं, और वो अलग क्या देखते हैं, अभी हम सबका साइन माइनस ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, सभी का साइन माइनस ले लेते हैं, तब क्या होगा वो देखते हैं। फोर्थ नंबर में multiply minus seven x square by minus two x minus four y और माइनस थ्री जेड। तो यहाँ पर हमें क्या मल्टीप्लाई कराना, देखो सबका साइन मैंने माइनस ले लिया, यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी माइनस। तो मैं आपको पहले बता दूं, अगर सबका साइन माइनस है यानी कि जिसमें मल्टीप्लाई कराना है और जिससे मल्टीप्लाई कराना है तो साइन आपका पॉजिटिव आएगा। चलो देखते हैं कैसे। सॉल्यूशन, अभी इसको ऐसे ही राइट कर लेंगे, minus seven x square into minus two x into minus four y minus three z. ठीक है, ये हमें मल्टीप्लाई कराना है। तो यहाँ पर माइनस साइन, इस माइनस साइन से मल्टीप्लाई होगा तो minus into minus plus seven two जा फोर्टीन एक्स क्यूब। ठीक है, फिर यहाँ पर आ जाएंगे हम, यहाँ पर तो minus into minus plus seven four जा ट्वेंटी एट, क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर वाई। इसी प्रकार से minus into minus plus seven three जा twenty one x square z. तो आपने क्या देखा कि जब हम माइनस साइन से माइनस साइन को मल्टीप्लाई कराएंगे तो सबका साइन कैसा आ जाएगा, सबका साइन प्लस आ जाएगा। तो ये इस multiplication का हमारा आंसर होगा। आप इसको video को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लीजिए। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, थोड़ा बड़ा, ये तो काफ़ी मैंने इजी लिया था।
तो video को ध्यान से देखिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा इस video में और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट video है क्लास एट के स्टूडेंट के लिए। तो चलिए इस बार थोड़ा बड़ा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे multiply four x y square by three x cube y square plus seven x square minus three y cube plus into z. ठीक है, ये हमने लिया हुआ है, थोड़ा बड़ा लिया हुआ है multiplication. इसमें हमें मल्टीप्लाई कराना है एक monomial को trinomial में। तो इसमें हमारे पास टर्म है फोर एक्स वाई स्क्वायर, इसमें है plus three x cube y cube y square plus seven x square minus three y cube z. चलिए देखते हैं इसको कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम राइट कर लेंगे four x y square into three x cube y square plus seven x square minus three y cube into z. इसमें मैं थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, ऐसे राइट करेंगे four x y square into this entire term, कितना है ये थ्री एक्स क्यूब और वाई स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पे प्लस साइन है, यहाँ पे प्लस साइन है, तो यहाँ पे साइन प्लस का होगा। मतलब इसको इसको हमने पहले राइट कर लिया, अभी मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, बाद में करूँगा। फिर मैं यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे प्लस है, तो plus into plus plus four x y square into seven x square. अब हम यहाँ पर आएंगे तो plus into minus minus four x y square into three y cube z. Okay, ऐसा जब हम एक बार राइट कर लेंगे तो अब आप देखिए ये monomial इंटू monomial बन गया, ये भी monomial इंटू monomial बन गया और ये भी monomial इंटू monomial बन गया। अब हम इनको आराम से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। कैसे, फोर थ्री जा twelve x into x cube x raise to the power four y square और into y square y raise to the power four, plus आ जाएगा यहाँ पर फोर सेवन जा twenty eight x into x square x raise to the power three और वाई स्क्वायर। अभी इसके यहाँ पर माइनस साइन आएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व एक्स, एक्स है ही नहीं तो एक्स हो जाएगा वाई स्क्वायर और y cube y raise to the power five into z. तो ये इसका multiplication आ गया। ठीक है, यहाँ पर क्या किया हमने, पहले इसको थोड़ा छोटा छोटा करके राइट किया और फिर मल्टीप्लाई किया। तो इस प्रकार के बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप ट्राई कीजिए। ठीक है, ये इस video का हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। अगर ये video आप लोगों को अच्छा लगा है तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप मुझे video के डिस्क्रिप्शन में जाकर के कमेंट कर सकते हैं, या फिर आ, मेरे यूट्यूब चैनल के अबाउट में मेरा ईमेल आईडी होगा, आप वहां पर जाकर के ईमेल कर सकते हैं। अगर और भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए thank you class.